नमस्कार दोस्तों, health online में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको बवासीर बीमारी को ठीक करने के gharelu upay के बारे में बताएंगे। दोस्तों, सबसे पहले तो आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो इसे सब्सक्राइब कर ले ताकि आगे आने वाली वीडियो आप सीधे देख सकें। दोस्तों, बवासीर बीमारी के होने के प्रमुख कारण अनियमितता, दिनचर्या और खान पान है। बवासीर में होने वाला दर्द असहनीय होता है। बवासीर मलाशय के आसपास की नसों की सूजन के कारण विकसित होती है। होती है। बवासीर दो तरह की होती हैं, अंदरूनी और बाहरी। अंदरूनी बवासीर में नसों की सूजन दिखाई नहीं देती पर महसूस होती है, जबकि बाहरी बवासीर में यह सूजन गुद्दे के बिल्कुल बाहर दिखाई देती है। बवासीर को पहचानना बहुत ही आसान है। मलत्याग के समय मलाशय में अत्यधिक पीड़ा और इसके बाद रक्त स्राव और खुजली के लक्षण, इसके कारण गुर्दे में सूजन हो जाती है। आयुर्वेद में इसका बहुत ही सरल इलाज है जिससे हम बवासीर को दूर कर सकते हैं और स्वस्थ हो सकते हैं। चलिए दोस्तों, आप इसका इलाज कैसे कर सकते हैं। बड़ी इलायची। दोस्तों, बड़ी इलायची भी बवासीर को दूर करने का बहुत ही अच्छा उपचार है। इसे सेवन करने के लिए लगभग 50 ग्राम बड़ी इलायची को तवे पर रखकर भूनते हुए जला लीजिए। ठंडी होने के बाद इस इलायची को पीस लीजिए और रोज़ सुबह इस इसका चूर्ण पानी के साथ खाली पेट लेने से आपकी बवासीर बिल्कुल ठीक हो जाएगी। धन्यवाद दोस्तों।